लोग देखेंगे अब question number 38 देखें बहुत ही आसान question दिख रहा है कहता है कि ये एक reactant है और ये एक product है ठीक है तो कहता है ये कई से बनेगा ये reactant से product कई से बनेगा और पता ये चार option दिख रहा है अब देखेंगे हाँ पर ओएच तो जैसे है वैसे का वैसे रहेगा ये जो C double bond O है ये जो C double bond O है उसको CH2 में बदला हुआ है देखेंगे हाँ पर CH2 में बदला हुआ है अच्छा जैसे ही C double bond O को CH2 में बदलने की बात आती है है ना तो दो reducing agent तुरंत ही आजा जाता है एक क्लिमेंशन दूसरा क्लिमेंशन क्लिमेंशन क्या होता है बच्छों जिंक HG लेकिन HD medium और ये क्या होता है हाइड्राजीन NH2 NH2 hydrogen लेकिन medium कैसा बेसिक अच्छा इसका मतलब यह है कि ये दोनों C double bond O को उराने में माहिर है लेकिन सवाद ये उठता है कि क्या HD medium में HD medium में क्लिमेंशन को चुनने से कहीं यहां तो कुछ गरवरी नहीं हो जाए बिलकुल गरवरी हो सकता है भई H plus protonation होगा तो तुरन कार्वो केटाइन बनेगा और फिर ये CL minus यहां पर attack कर देगा नहीं है समझने भई ये OH जो है ये H plus पर attack करके protonation dehydration होगा H2O बाहर निकलेगा कार्वो केटाइन बनेगा कार्वो केटाइन पर ये CL minus attack कर देगा और ये जो आपका OH है जो पूछ लगा हुआ है तो ये आपका पूछ ही बदल जाएगा इसका मतलब ये है कि कलिमेंसन को यूज करना यहां पर खत्रे से खाली है ठीक है चलिए इसका मतलब ये है कि अब तो हमारे पास दूसरा ही option है कि हाइड्राजीन को ये आंसर कर दिया जाए तो बताइए आंसर क्या होना चाहिए option number B ही होगा लेकिन इसका answer option number B नहीं होगा सोच ये क्या हो तो कि इसमें एक धोखा किया हुआ है देखिए दोनों cyclohexane के बीच में दो कारवन है कारवन की संख्या है यहाँ पर देखिए one और two है और यहाँ पर दोनों cyclohexane के बीच में एक ही कारवन है समझने हा रहा है क्या तो बैस सब जानता था मैंने question बनाने वाला ये बात जानता था कि C double bond O को जैसे ही यहाँ पर CH2 में देखेगा तुरंत वाल किशनर में आंसर लगा के बच्चा आगे बढ़ जाए है तो जल्दवाजी में इस तरह की गलतिया होती है तो यहाँ पर देखे बच्चों दो कारवन एक कारवन को सीधा गाइब कर दिया गया है ठीक है तो इसलिए यहाँ पर एक option यहाँ पर दो कर दिया है